जी हाँ दोस्तों, इन दिनों क्रिकेट प्रेमियों के लिए बहुत सारी सीरीज चल रही है, जहां एक तरफ न्यूजीलैंड वर्सेस इंग्लैंड की सीरीज तो दूसरी तरफ वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का भी इंतजार किया जा रहा है, फिर T twenty world cup, IPL और दूसरी तरफ देखा जाए अबू धाबी में पाकिस्तान सुपर लीग भी खेली जा रही है। लेकिन यहीं देखा जाए दोस्तों तो West Indies versus South Africa के बीच भी टेस्ट सीरीज चल रही है। सेंट लूसिया में दक्षिण अफ्रीका ने पहले Test match के तीसरे दिन साउथ अफ्रीका को एक पारी और तिरसठ रनों से हराकर दो मैचों की सीरीज में एक जीरो की बढ़त हासिल कर ली। आप सभी को बता दें कि तीसरे दिन वेस्टइंडीज़ की टीम दूसरी पारी में बल्लेबाजी करते हुए महज एक सौ बासठ रनों पर आउट हो गई। वहीं दूसरी तरफ दक्षिण अफ्रीका ने मैच जीत लिया। Quinton de Kock player of the match बने। इसके पीछे का रीज़न आपको बताते हैं। तीसरे दिन के खेल में वेस्टइंडीज़ ने बयासी रन पर चार विकेट के स्कोर से आगे खेलना शुरू किया और उनके लिए कुछ भी सही नहीं घटित हुआ। जर्मेन ब्लैकवुड दिन के पहले और पारी के पांचवें खिलाड़ी के रूप में आउट हुए। उन्होंने तेरह रन ही बनाए। इसके बाद वेस्टइंडीज़ के विकेट लगातार गिरते चले गए। काइल मेयर्स बारह और जेसन होल्डर चार रन बनाकर आउट हुए। तभी वेस्टइंडीज़ की पारी से हार तय हो गई थी। हालांकि रोस्टन चेज ने अपनी तरफ से पूरा प्रैक्टिस किया, लेकिन वह बासठ रन बनाकर आउट हो गए। इस तरह वेस्टइंडीज़ की पारी भी एक सौ बासठ रनों पर सिमट गई। अब बात करें दोस्तों साउथ अफ्रीका की, तो साउथ अफ्रीका ने तिरसठ रनों से मैच जीत लिया, क्योंकि Kagiso rabada ने घातक गेंदबाजी करते हुए दूसरी पारी में पांच विकेट चटकाए। तो Anrich nortaje ने पहली पारी और दूसरी पारी में कमाल किया। दूसरी पारी में उन्होंने तीन विकेट हासिल किए। वेस्टइंडीज़ की टीम ने पहली पारी में खराब बल्लेबाजी की थी। टीम महज सत्तानवे रन बनाकर आउट हो गई थी। इसके बाद साउथ अफ्रीका ने पहली पारी में तीन सौ बाईस रन बनाए, जिसमें सबसे ज़्यादा Quinton de Kock ने नाबाद एक सौ इकतालीस रन बनाए थे। इस तरह साउथ अफ्रीका को पहली पारी के आधार पर दो सौ पच्चीस रनों की बढ़त मिल गई। यहीं से लगभग लग रहा था कि मेजबान टीम को पारी से हार का सामना करना पड़ सकता है और विंडीज़ बल्लेबाजी पूरी तरीके से फ्लॉप रही, क्योंकि Quinton de Kock को नाबाद शतक के पारी के कारण प्लेयर ऑफ the match चुना गया। वेस्टइंडीज़ ने पहली पारी में सत्तानवे रन बनाए, दस विकेट खो दिए थे। दूसरी पारी में एक सौ बासठ रन बनाए, दस विकेट खो दिए थे। साउथ अफ्रीका ने अपनी पहली पारी में तीन सौ बाईस रन बनाकर अच्छी लीड ले रखी थी। Anrich nortaje और Kagiso rabada, Lungi ngidi तीनों ही तेज गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी करते हुए टीम को जीत दिलाने में एक अहम भूमिका अदा की। जहां पर हमने देखा Anrich nortaje ने पहली पारी में और दूसरी पारी में दोनों ने ही पारी में अच्छी विकेट चटकाई। तो Lungi ngidi को पहली पारी में अच्छी सफलता हाथ लगी, लेकिन दूसरी पारी में ज़्यादा विकेट चटका नहीं पाए। Next9Sports की रिपोर्ट।